हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class 12 physics NCERT chapter first में बच्चों आज का टॉपिक है, हमारे पास एक समान विद्युत क्षेत्र है और उसमें एक वैद्युत द्विध्रुव रख दिया, तो उस वैद्युत द्विध्रुव को हम मान लीजिए थीटा कोण घुमा रहे हैं, तो उसको थीटा कोण घुमाने में कितना कार्य किया जाता है, अर्थात एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य की गणना करनी है। तो क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है कि एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य की गणना करनी है। तो सबसे पहले बच्चों किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखने से पहले आप लोगों को उस प्रश्न को बारीकी से समझना है कि हमारे पास एक समान विद्युत क्षेत्र है, उसमें वैद्युत द्विध्रुव रखा है, तब उसे हम घुमाएंगे, तब उस पर कार्य की गणना करेंगे। अब हमने कहा वैद्युत द्विध्रुव है तो मतलब इस पर दो आवेश हैं, तो कहीं ना कहीं दो आवेश पर दो बल लगेगा इस विद्युत क्षेत्र के कारण, तो बल युग्म हो जाएगा। दोनों बल युग्म होगा बच्चों, क्योंकि दो बल लग रहे हैं, एक दूसरे के विपरीत दिशा में बल लगाएंगे तो इसको घुमाने का प्रयास करेंगे। तो हम कहते हैं कि थीटा कोण घुमा रहे हैं या डी थीटा कोण घुमा रहे हैं या 90 डिग्री घुमा रहे हैं, तब इन दोनों आवेशों पर लगने वाला जो बल है इसको घुमाने का प्रयास करेगा, उससे निकलेगा बल आघूर्ण। आप लोगों ने इसके पहले एक थ्योरम में पढ़ा था कि मान लीजिए एक समान विद्युत क्षेत्र में थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तो बल युग्म आघूर्ण जो होता है टाउ बराबर पीई साइन थीटा होता है। ये आपने पिछले लेक्चर में देखा था। आप लोगों से हमेशा निवेदन करता हूं कि बच्चों क्रम से देखें, प्लेलिस्ट में वीडियोस देखें, तभी आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। तो हमने कहा एक समान विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, यहां पर एक हमने वैद्युत द्विध्रुव ए बी रखा, कितना कोण बनाते हो, थीटा कोण बनाते हुए, तब इस पर एक बल युग्म आघूर्ण लगेगा, वो बल युग्म आघूर्ण टाउ बराबर पीई साइन थीटा होता है। अब कहोगे कि बल युग्म आघूर्ण यहां पर हम निकाल कर दिखाएं तो वो इंपॉसिबल है, क्योंकि इसके पहले हमने आप लोगों को एक थ्योरम करा रखा है ऑलरेडी कि हमने कहा एक समान एक विद्युत क्षेत्र है, यहां पर एक ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है, प्लस क्यू माइनस क्यू से निरूपित है, थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तब इसमें कार्य करने वाले बल युग्म का आघूर्ण जो होता है टाउ बराबर पीई साइन थीटा है। हमने तो अभी केवल कल्पना कर दी कि यहां पर एक वैद्युत द्विध्रुव रखा है, तब उस पर एक बल युग्म आघूर्ण लग रहा है, ये तो क्लियर लगता है। क्यों? क्योंकि यहां पर दो आवेश है, एक माइनस क्यू एक प्लस क्यू, दोनों आवेशों में विपरीत दिशा में बल लगता है, एक दूसरे को क्या करते हैं, विपरीत दिशा में बल लगाते हैं, और कोशिश ये करते हैं कि दोनों बल युग्म का काम ये होता है कि ये जो हमारा वैद्युत द्विध्रुव है ये समांतर आ जाए। समांतर भी हमने रिप्रेजेंट किया है कि ये घूम करके समांतर आए, दोनों बल इतना प्रयास करते हैं कि ये घूम करके इस विद्युत क्षेत्र के समांतर आ जाए, इतना प्रयास करते हैं, चाहे 90 डिग्री पर रखा हो, 180 डिग्री पर रखा हो, 45 डिग्री पर रखा हुआ, लेकिन कोशिश यही करते हैं दोनों बल कि ये जो वैद्युत द्विध्रुव है वो विद्युत क्षेत्र के समांतर हो जाए। तो इसी दोनों बलों के कारण एक बलयुग्म आघूर्ण लगता है, जिसका फार्मूला होता है टाउ बराबर पीई साइन थीटा।
इतना तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इतना मैंने पिछले लेक्चर में कवर कराया था, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों, ये कार्य क्या होता है। कार्य कहलाता है कि मान लीजिए बल गुणे दूरी, यानी बल गुणे विस्थापन, ये सबको पता है, बल गुणे विस्थापन। और बल का मतलब यहां पर बल आघूर्ण से है और विस्थापन का मतलब यहां पर कोण से है कि कितना कोण वो विस्थापित हो जाता है। फिर से मैं यहां पे समझाऊंगा, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें। जैसे मैंने कहा एक समान विद्युत क्षेत्र है, चलो भाई मैं एक बार फिर से बना के दिखाता हूं। ये आपका मान लीजिए विद्युत क्षेत्र है और मैंने कहा एक वैद्युत द्विध्रुव इतना है यहां पे, ठीक है, ये मैंने कहा ए बी है, ठीक है, ये प्लस क्यू और माइनस क्यू से निर्मित है। ये थोड़ा सा घूम गया, जब थोड़ा सा घूमा तो कितना कोण घूम गया, डी थीटा, मतलब आपका ए बी ही था लेकिन थोड़ा सा कोण घूम गया, ये प्लस क्यू है और ये माइनस क्यू है, यानी हमारा ये पहले वैद्युत द्विध्रुव ये था लेकिन डी थीटा कोण घूम गया, थोड़ा सा घूमा। तो यदि हम आपसे कहेंगे कि यदि थोड़ा सा घूमा तो थोड़ा सा कार्य होगा अल्पकार्य। अल्पकार्य क्या होगा, बल, और यहां पे बल का मतलब बल आघूर्ण, विस्थापन का मतलब डी थीटा, अल्प कोण घुमाने में किया गया कार्य, अल्प कोण घुमाने में किया गया कार्य। अब ये जो डी डब्ल्यू होगा बच्चों, तो टाउ बराबर होता है पीई साइन थीटा, क्या होता है, PE sine theta D theta हो गया। तो ये आपका अल्प कार्य निकल कर आ गया। मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा सिस्टमेटिक समझाना चाहता हूं कि मैंने कहा कि ये हमारे पास एक वैद्युत द्विध्रुव रखा हुआ है, पहले अल्पकार्य निकालते हैं और जब अल्पकार्य निकालेंगे तो उससे हम बड़ा क्षेत्र का मान निकाल सकते हैं। जैसे बच्चों आप लोगों ने पढ़ा होगा कि यदि छोटे से फील्ड का एरिया पता हो तो समाकलन करते हैं तो बड़े से एरिया का मान निकल कर आ जाता है। हम छोटे से एरिया के मान की बात करते हैं कि यदि मान लीजिए छोटे से एरिया का क्षेत्रफल पता है और लिमिट दे के रखा कि यहां से यहां तक का मान निकालना है तो हमको क्या करना पड़ता है, समाकलन। तो यहां तक क्लियर चीजें क्लियर हो गया कि पहले हमारा वैद्युत द्विध्रुव इतना था, थीटा कोण पर था, ये इसके साथ मान लीजिए डी थीटा घूम गया, फिर मान के चलता हूं स्टार्टिंग में कितना थीटा वन था और पूरा घुमाने पर मान लीजिए यहां पर आ गया तो थीटा टी कोण बना, थी, थीटा टू कोण बना लिया, मतलब थीटा वन था और थी, थीटा टू हो गया, यानी पहला कोण था, फिर जब ये घूम कर आया तो दूसरा कोण हो गया। तो थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य हम निकालेंगे तो ये कैसे निकलेगा बच्चों, बल गुणे विस्थापन से। तो फिलहाल जब हम लिखने की बात करते हैं तो एक समान विद्युत क्षेत्र में हमारा एक वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तो अब इस पे कार्य करने वाला जो बलयुग्म आघूर्ण होता है टाउ बराबर पीई साइन थीटा होता है। अब इसे हम अल्प कोण घुमा रहे हैं बच्चों, ये अल्प है, ठीक है, अल्प कोण, अल्प कोण घुमाने में किया गया कार्य देखिएगा बहुत सिंपल है, मैंने आपको सिस्टमेटिक बताया। अल्प कोण घुमाने में किया गया कार्य तो अल्प कार्य होगा डी डब्ल्यू, बल क्या होगा आपका टाउ, अल्प कोण डी थीटा हमने घुमाया तो विस्थापन आपका डी थीटा ही होगा। भाई कार्य का सूत्र क्या होता है, बल गुणे विस्थापन, बल गुणे विस्थापन। अब ये बोला गया कि थीटा वन से, थीटा वन से थीटा टू तक घुमा रहे हैं, थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य, मतलब कहने का तात्पर्य समझे, किया गया कार्य, किया गया कार्य, ये आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा। मैं कह ये रहा हूं कि मान लीजिए 90 डिग्री पर ये रखा हुआ है और फिर उसको 45 डिग्री तक ले आया, तब कितना कार्य होगा। तो आप लोगों को एक फार्मूला यहां पर क्लियर रहना चाहिए कि टोटल कार्य होगा अल्प कार्य का यदि हम समाकलन कर दें, यानी डी डब्ल्यू का हम क्या कर दें, समाकलन। ये छोटे से कार्य का था लेकिन क्राइटेरिया दे दिया थीटा वन से थीटा टू तक। यदि हम पूरा कार्य निकालना चाहते हैं तो अल्प कार्य का क्या कर दें, समाकलन, और समाकलन करते हैं तो हमारे बड़ा कार्य बड़ा, बड़ा मान आ जाता है। हमेशा हम बताते हैं कि हम एक छोटे से एरिया का मान पहले निकालते हैं, फिर समाकलन करते हैं तो बड़े से एरिया का मान निकल कर आ जाता है। अब W बराबर हो जाएगा थीटा वन से थीटा टू, और डी डब्ल्यू का मान कितना बच्चों, आप लोगों ने पढ़ा है टाउ बराबर कितना होता है, पीई साइन थीटा होता है कि नहीं, पीई साइन थीटा और डी थीटा है। ये भाई ये टाउ का मान है, टाउ का मान है ना, तो यहां पर रख सकते हैं बच्चों PE sine theta D theta. इतना काम हो गया तो आपका थ्योरम कंप्लीट हो गया, ज्यादा ही नहीं है, कुछ भी नहीं है इसमें यार। थोड़ा सा यदि आपने दिमाग लगा ली तो समझो आपका काम कंप्लीट हो गया। अब देखिएगा मैं यहां पे आगे करता हूं, W रहने देता हूं बच्चों। यहां पे जो आपका पीई वो कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, तो पीई को आप कांस्टेंट बाहर ले लो, थीटा वन से थीटा टू, और ये आपका साइन थीटा डी थीटा। अब कोई पूछेगा आपसे था-, अ, साइन थीटा का समाकलन, साइन थीटा का समाकलन बता सकता है कोई बच्चा? बोलेगा माइनस कॉस थीटा। क्या होता है? माइनस कॉस थीटा, ठीक है। इसका समाकलन हो गया कहां से कहां तक, थीटा वन से थीटा टू तक। ये माइनस को हमने बाहर ले आया, माइनस को हमने बाहर ले आया, तो बचा हमारा कॉस थीटा कहां से, थीटा वन से थीटा टू तक। अब इसका लिमिट का रखने का प्रोसेस क्या होता है, पहले हम ऊपर वाले को लिखते हैं फिर नीचे वाले को। पहले अपर लिमिट मतलब कॉस थीटा टू और बीच में माइनस लगा करके लोअर लिमिट यानी नीचे वाला निम्न सीमा। ध्यान रखिएगा, पहले उच्च सीमा लिखा जाता है फिर निम्न सीमा, पहले उच्च सीमा फिर निम्न सीमा, बीच में माइनस लगाते हैं। अब बच्चों ये आपका आ गया W बराबर, ये आ गया W बराबर, ये कंडीशन है, लेकिन हमने ये पता नहीं कि कहां से कहां तक घुमा रहे हैं। तो हम यदि कह दें कि मान लीजिए कि जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री तक घुमा रहे हैं, या कि मान लीजिए जीरो से थीटा डिग्री तक, यदि मान के चलता हूं कि थीटा वन बराबर जीरो डिग्री से जीरो डिग्री मान के चलता हूं से थीटा टू बराबर थीटा, तक घुमाने में घुमाने में किया गया कार्य, किया गया कार्य। बहुत सिंपल है। मैंने ये कहा कि जो प्रारंभिक स्थिति था वो जीरो डिग्री था, प्रारंभिक स्थिति था वो जीरो डिग्री था, तो जीरो डिग्री से घुमा रहा हूं, मतलब जो अंतिम स्थिति है वो आपका थीटा है और प्रारंभिक स्थिति था वो आपका जीरो डिग्री था। और जीरो डिग्री का मान होता बच्चों एक, कॉस जीरो का मान कितना होता है एक, तो कॉस थीटा हो गया, कॉस जीरो का मान होता है एक, ठीक। माइनस का अंदर गुणा हो जाएगा बच्चों, माइनस का अंदर गुणा हो जाएगा तो ये पी ई रहने दो और यह हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा, चिन्ह बदल जाएगा और यही आपका भैया थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, जीरो से थीटा डिग्री घुमाया मतलब थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य। ये आपको दिख रहा ना सिस्टमेटिक, यही है बच्चों और कुछ भी नहीं है। थीटा कोण घुमाने में किया गया कार्य, इसमें कोई कंडीशन भी नहीं लगाना है। कितना सिस्टमेटिक मैंने आपको समझाया स्टेप बाय स्टेप। इसके बाद भाई आप लोग इतना लिखोगे कि वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक वैद्युत द्विध्रुव, पी द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक वैद्युत द्विध्रुव किसी विद्युत क्षेत्र ई के साथ थीटा कोण बनाते हुए रखा गया है, तब इस पे एक बलयुग्म आघूर्ण लगेगा। अब घुमाने में किया गया कार्य, कार्य होता है बल गुणे विस्थापन, यहाँ पे बल जो बल आघूर्ण है, विस्थापन जो है कोण है, ठीक है। टाउ का मान रख दिया। मैंने कहा भाई साहब प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति तक थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य, तो लिमिट हो गया। अल्प कार्य का समाकलन करेंगे तो बड़ा सा कार्य आ जाएगा, मतलब बड़े से एरिया का कार्य आ जाएगा। यानी हम यहाँ पर अल्प कार्य की बात कर रहे हैं तो डी डब्ल्यू, और जब बड़े से क्षेत्र का कार्य बात करेंगे यानी थोड़ा सा और ज्यादा कार्य करेंगे तो डब्ल्यू आ जाएगा, तो डी डब्ल्यू का समाकलन कर देंगे, सिंपल है। डी डब्ल्यू का मान रख दिया हमने, पी को बाहर लिया, साइन थीटा का minus cos theta, upper limit और लोअर लिमिट रखा। इसके बाद हमने क्या कहा कि मान लीजिए प्रारंभिक स्थिति पे जीरो डिग्री पर था और इसको हमने घुमाया थीटा तक, तब क्या होगा, तो प्रारंभिक थीटा वन की जगह जीरो डिग्री रखा हमने, थीटा टू के जगह यहां पर थीटा रख दिया। कि हम ये कह रहे हैं कि टोटल थीटा कोण ही घुमाया हमने, थीटा की जगह चालीस भी हो सकता, पचास भी हो सकता, वो आपकी इच्छा के अनुसार है। तो जितना भी घुमाएंगे उसके अनुसार निकल कर आ गया कार्य। और बच्चों इसका नोट्स लेना है तो हमारे पर्सनल नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, और इसका स्क्रीनशॉट ले लें। छोटा सा अमाउंट लगता है नोट्स के लिए, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। हो सकता है आप लोगों ने लिया हो। इसके आगे का बच्चों स्क्रीनशॉट किया गया कार है, कार बराबर हमने कहा ये tau d theta P sine theta d theta, फिर थीटा वन से थीटा टू तक, है ना। फिर इसके बाद बच्चों आपका पूरा वही सिस्टम आ गया, फिर जीरो से थीटा कोण कमाने में किया गया कार्य, ये सिंपल है। तो आप लोगों को नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर मैंने दे ही दिया है, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, या डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप नोट्स ले सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।